आज की इस वीडियो में मैं आपको batane wala hu whatsapp message ko hindi me translate kaise kare. दोस्तों, अगर आपको भी कोई whatsapp पर इंग्लिश में मैसेज भेजता है या फिर कहीं पे भी आपके पास इंग्लिश में मैसेज आता है और अगर आपको पता नहीं है इंग्लिश में क्या लिखा हुआ है, अगर आप हिंदी जानते हैं इंग्लिश नहीं जानते हैं, तो फिर इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज की इस वीडियो में आपको एकदम आसान तरीका batane wala hu जिसकी मदद से आप कोई भी इंग्लिश मैसेज को बहुत ही आसानी से पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, यहाँ पे जो है आप कोई भी मैसेज को भेज भी सकते हैं इंग्लिश लैंग्वेज में। अगर आप भी जानना चाहते हैं ये सब कैसे होगा और कैसे हम इंग्लिश मैसेज को समझ सकते हैं, पढ़ सकते हैं, तो फिर इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज की इस वीडियो में आपको इसी के बारे में batane wala hu। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों whatsapp का मैसेज hindi में पढ़ना काफ़ी ज़्यादा आसान है, बस आपको वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखना है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे whatsapp का कोई भी इंग्लिश मैसेज को पढ़ने के लिए hindi में आपको एक छोटा सा एप्लीकेशन का ज़रूरत पड़ता है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। सिंपली जो है आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, या फिर दोस्तों आप प्ले स्टोर पे आकर के यहाँ पे गूगल ट्रांसलेट सर्च करते हैं तो यहाँ पे आपके सामने जो है गूगल का एक ट्रांसलेट एप्लीकेशन मिल जाएगा। आपको इस एप्लीकेशन को जो है अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है। ऐप इंस्टॉल होने के बाद सिंपली आपको ओपन कर लेना है। यहाँ पे जिसे आप एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं, यहाँ पे आपको इंग्लिश सेलेक्ट कर लेना है, फिलहाल हमारा पहले से सेलेक्ट है, और यहाँ पे सेकेंड लैंग्वेज पे आपको हिंदी सेलेक्ट कर लेना है। अब दोस्तों करना क्या है, आपको यहाँ पे जो भी whatsapp पे आपको इंग्लिश में मैसेज आता है उसको कुछ इस प्रकार से आपको कॉपी कर लेना है, सेलेक्ट करना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पे कॉपी कर लेना है। अब दोस्तों सिंपली क्या करना है, आपको इस ऐप के अंदर आना है। यहाँ पे आने के बाद आपको जो है यहाँ पे पेस्ट कर देना है कुछ इस प्रकार से। जैसे आप यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, यहाँ पे नीचे के साइड में आपको हिंदी जो है देखने को मिल जाएगा, जो भी इंग्लिश में लिखा होगा। यहाँ पे क्लिक करके आप उसको सुन भी सकते हैं।
सामाजिक स्थितियों के लिए अपने अंग्रेजी कौशल को बेहतर बनाने में अधिक सहायता के लिए।
कुछ इस प्रकार से जो है आप कोई भी इंग्लिश मैसेज को hindi में पढ़ सकते हैं। अब चलिए बात कर लेते हैं, अगर आपके पास कोई हिंदी मैसेज है और आप चाहते हैं किसी को जो है इंग्लिश में भेजना, तो वो आप कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले जो है हम यहाँ पे whatsapp को ओपन कर लेते हैं। whatsapp ओपन करने के बाद सिंपली हम जो है ये हिंदी मैसेज को कॉपी कर लेते हैं। यहाँ पे दबा के रखेंगे, सेलेक्ट हो गया। यहाँ पे ऊपर के साइड में थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कॉपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। कॉपी करने के बाद सिंपली आपको फिर से वो ऐप ओपन कर लेना है, यहाँ पे गूगल ट्रांसलेट को। अब दोस्तों यहाँ पे आने के बाद आपको जो है इंग्लिश और हिंदी का जो ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे एक तीर का निशान बीच में देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे पेस्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे जो आपने hindi में पेस्ट किया मैसेज डाला है, वो मैसेज यहाँ पे नीचे के साइड में इंग्लिश में आ गया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप कॉपी कर सकते हैं और इस मैसेज को दोबारा से जो है आप यहाँ पे किसी को भी इंग्लिश में भेज सकते हैं कुछ इस प्रकार से। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।